Hello guys, welcome to our channel 5 Minutes Facts दोस्तों अब तक आप सबने सुन लिया होगा कि गवर्मेंट ने 1 दिसम्बर को Digital Rupee in Retail Category एक Pilot Project के तौर पे लॉंच की है As per sources, RBI ने 1.71 करोड डिजिटल रूपी इस Pilot Project में रखा है तो आखिर क्या है ये Digital Rupee? और उससे भी important question, why Digital Rupee? इंडिया में already Paytm, Google Pay, Phone Pay, Internet Banking सब सक्सेस्फुल है Cash भी हमने रखना काफी कम कर दिया है Then why Digital Rupee is making niche in our financial system? क्या ये Cryptocurrency है? और क्या-क्या Pros and Cons है इस Digital Rupee के? आई ये सब डिटेल में जानते हैं In your channel 5 Minutes Facts Friends, 2016 में हुई Note बंदी यानि demonetization के दौरान government ने कहा था कि black money और fake currencies को counter करने के लिए ये Note बंदी की गई थी But do you guys really think कि वो actually Note बंदी थी? पुराने 500 और 1000 के Notes change होकर नए 500 और 2000 के Notes market में आ गए थे तो क्या उसे Note बदली बोलना ज़ादा appropriate होगा? क्योंकि अब जो government करने जा रही है जिसमें RBI actually Note स्प्रिंट बंद करने जा रही है उसे Note बंदी 2.0 कहा जा सकता है And here we are talking about physical cash और ये ही तो signify करता है Note बंदी वर्ड को तो इस तरह RBI ने launch की है ये digital रुपी और E रुपया इसे RBI ने नाम दिया है CBDC Central Bank Digital Currency क्योंकि ये एक तरह से Central Bank यानि RBI Bank द्वारा जारी Currency Notes है जिने एक दम पेपर करन्सी के ही डिनॉमिनेशन में इशू किया गया है इसे आप किसी भी चीज के लेंदेन में यूज़ कर सकते हैं जहां अभी तक आप पेपर करन्सी का यूज़ कर रहे थे ये एक लीगल टेंडर है जिसे डिजिटल टोकन के फॉर्म में इशू किया गया है जिसे पूरी तरह से RBI ही कंटोल करता है यहां डिजिटल टोकन का मतलब है जिस तरह आप 100 रूपे का नोट अगर किसी को देते हैं तो वो इस इंसान का हो जाता है उसी तरही के से अगर आप 100 रूपे digitally किसी को ट्रांसवर करते हैं तो वो तोकन उस इंसान के पास सला जाता है जस्ज लाइक पेपर करन्सी और legal tender से मतलब है कि उसे कोई भी लेने से मना नहीं कर सकता है दोस्तों ये एक pilot project है Pilot project का मतलब अभी कुछ ही cities में और कुछ ही banks के साथ इसे test किया जा रहा है ताकि अगर इसमें जो भी improvisations की जौरत हो तो पूरे देश में launch करने से पहले वो improvisations टाइम पर किये जा सके है ये cities है Mumbai, New Delhi, Bangaluru और Bhuvneswar और ये banks है SBI, ICICI, Yes Bank और IDFC First Bank जल्द ही ये E-Rupiah, Ahmedabad, Gangtalk, Guwahati, Hyderabad, Indore, Kochi, Lucknow, Patna और Shimla में launch किया जाएगा चार और bank, Bank of Baroda, Union Bank of India, HDFC और Kotak Mahindra इस pilot project में हिस्सा बनेंगे आपको ध्यान हो गाईज इसका wholesale segment एक November 2022 को launch किया गया था RBI ने कहा है कि दो टाइप की CBDC यानि digital currencies होंगी First CBDC-R यानि retail में यूज़ की जाने वाली digital currencies और दूसरी है CBDC-W यानि wholesale segment के लिए इसका use financial institutions यानि bank वगेरा आपस में LinkedIn के लिए करेंगे जिस भी denomination में notes हैं चाहे वो 10 रुपए, 20 रुपए, 100, 200, 500, 1000 या even coins उन सभी denomination में digital currencies को launch किया जाएगा आपको एक digital wallet दिया जाएगा, same as PTM और phone पे और उसी में आपके digital currencies store होंगी आप ये person to person के साथ, person to merchant यानि दुकानदार को भी transfer कर पाएंगे जो की QR code की help से होगा आप bank जाकर इस E-RUPIE की exchange में physical notes भी ले सकते हैं गाइस जिस तरह cryptocurrency एक blockchain technology यूज़ करता है वैसे ही digital रुपी में भी blockchain का ही यूज़ किया गया है पर cryptocurrency पूरी तरह से private होती है इसे कोई monitor नहीं करता ना ही कोई government या कोई bank इसे back करता है जैसा कि Bitcoin Ethereum के case में होता है बट digital रुपी को RBI ही regulate करता है और government की इसमें involvement होती है पर यहाँ समझने वाली बात ये है कि digital रुपी में आपके सभी transaction encrypted होते हैं ये word आपने कभी WhatsApp की chat में जरूर पढ़ा होगा इसका मतलब है कि आपके transactions के बारे में या तो आपको पता है या RBI बैंक को इन फैक्ट वो बैंक भी आपके transactions के बारे में नहीं जान पाएगा जिसने आपका account open किया है Friends आपके भी दिमाग में एक question आ रहा होगा कि जब UPI अच्छा बला चल रहा है तो ये E रूपिय की जुरत क्यों पढ़ गई आखर UPI से भी तो हम digitally पैसा transfer ही करते हैं जी हाँ दोस्तों आप UPI से पैसा digitally transfer तो करते हैं मगर ये digital money नहीं है क्योंकि Paytm या phone pay में जब भी आप transaction करते हैं तो आपके bank account से वो पैसा करता है और आपके bank account में जो पैसा होता है वो RBI की liability होती है उतना ही पैसा physically रखना यानि उतना ही पैसा RBI को print करना होता है आप लोगों को जानकर हैरानी होगी दोस्तों कि RBI ने लास्ट इयर सिर्फ notes print करने में 5000 करोड रुपे खर्च किये थे इन फैक्ट एक 100 रुपे के note को print करने की overall cost 15-17 रुपे तक आती है इसी problem से निपटने के लिए RBI ने launch की है ये digital currency दोस्तों digital currencies के benefits की बात करें तो पहला benefit है printing cost जिसकी बात हमने जस्त अभी की है दूसरा benefit है fight with fake currency डिजिटल रुपे का सबसे बड़ा benefit fake currency से लड़ाई में ही होगा तीसरा benefit है safety and transparency अब आपका हर transaction government की नजर में होगा जिससे accounts की safety पूरी रहेगी in case of any illegal transactions और साथ ही government को tax collection में भी कोई problem नहीं आने वाली चौथा point है no physically damaged or lost or theft डिजिटल रुपे ना तो फट सकता है ना ही कहीं खो सकता है यानि इस currency की lifetime infinite है as compared to physical currency जिसकी lifetime लगबग 3-4 साल होती है दोस्तों अब अगर digital currencies की disadvantages की बात करें तो पहला point है government can access all the transactions जो E-Rupia का benefit भी था अब आप किसी भी तरीके से अपने transactions को government से private नहीं रख सकते जो कि cash के case में होता है दूसरा point है no interest on digital rupees साथ ही E-Rupia पर कोई भी interest नहीं मिलेगा RBI ने बताया कि अगर इस पर interest मिलने लग जाएगा तो लोग अपने saving account से पैसे निकाल कर उसे digital currency में convert करने start कर देंगे जो कि एक possibility है तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये digital currency पर एक detailed video प्लीज हमें comment करके जरूर बताएं और अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो प्लीज हमारे channel को subscribe करें थैंक्स फर वाचिंग जैहिन